तो चलिए आज फिर से हम आप लोगों के लिए पाँच मिनट की breakfast recipe लेके आए हैं। ये जो रेसिपी है ये उन लोगों के लिए है जो खाने के बहुत ज़्यादा शौकीन है। तो चलिए आज बहुत ही मज़ेदार चटपटा सा एक breakfast तैयार करते हैं। इसके लिए हमने यहाँ पे एक कटोरी जो बेसन है वो ले लिया है। तो हमने जो है ना यहाँ पे बेसन के साथ कुछ सब्जी वगैरह ले लिया है। तो इसमें हमने प्याज, टमाटर, कश्मीरी मिर्च और गाजर ले लिया है जो हमने बारीक कट कर लिया है। तो सबसे पहले हम यहाँ पे चुटकी भर नमक ऐड कर देंगे और थोड़ी सी हल्दी पाउडर ऐड कर देंगे। इसके बाद जो भी सब्जी वगैरह है वो हम यहाँ पे ऐड कर लेंगे। तो वैसे तो हम breakfast में चीला वगैरह या तो अलग-अलग तरीके के breakfast बनाते हैं, तो जिसमें बहुत ज़्यादा मतलब प्रॉब्लम और टाइम कंज्यूम होता है। तो ये जो breakfast है ना ये आपको पाँच मिनट में बना के देगी। टेस्ट तो रहेगी ही, टेस्टी तो होगी ही, इसी के साथ बहुत ज़्यादा हेल्दी भी होगी। तो आप देख सकते हैं हमने यहाँ पे बेसन में सारे जो सब्जी वगैरह है वो हमने ऐड कर दिया है। इसी के साथ मैं यहाँ पे दो तीन हरी मिर्च को काट करके भी ऐड कर लूँगी। तो अभी जो है ना हम यहाँ पे पानी का ऐड करेंगे। तो पानी हम नॉर्मल पानी ही लेंगे, ठंडा पानी है तो हम पानी थोड़ा-थोड़ा करके ऐड करेंगे, एक ही बार में ज़्यादा नहीं ऐड करना है, नहीं तो बहुत ज़्यादा पतला हो सकता है इसका जो बैटर है। तो ये देखिए हमने थोड़ा पानी ऐड करके इसे मिक्स कर लिया है। तो हमें लगता है इसमें और थोड़ा पानी की ज़रूरत पड़ेगी, तो हमने और थोड़ा भी ले लिया है। तो ये देखिए इसका जो बैटर है ना ये बहुत ज़्यादा मोटा भी नहीं होना है, बहुत ज़्यादा पतला भी नहीं होना है। तो ये देखिए इसका जो कंसिस्टेंसी है ना कुछ इस तरह से है, जैसे हम पकौड़ा वगैरह छानते हैं ना ठीक उसी तरह से है। अगर आप चाहें तो इस तरह रख सकते हैं या तो और थोड़ा पानी का ऐड कर सकते हैं ताकि ये थोड़ा मतलब अच्छी तरह से सब्जी वगैरह बेसन वगैरह अच्छी तरह से मिक्स हो जाए। तो मैंने हल्का पानी का ऐड कर दिया है, अभी ये पूरी तरह तैयार है। तो चलिए बाकी का जो स्टेप है वो करते हैं। तो मेरा तबीयत ठीक नहीं है तो आवाज़ आपको थोड़ा अलग आ रही होगी, तो इसके लिए मुझे प्लीज़ माफ़ कर दीजिएगा। आजकल बहुत फटाफट सर्दी बुखार लग जाता है, पता नहीं क्यों। तो अभी हमने फ्राई पैन एक ले लिया है, फ्राई पैन में हमने दो से तीन चम्मच तेल दे दिया है। इसके बाद जो बैटर है वो हम इस तरह से फैला देंगे डालने के बाद। तो ये देखिए इसे इस तरह से चम्मच के हेल्प से अच्छी तरह से फैला देना है। अगर आप चाहें तो आप थोड़ा पतला भी बना सकते हैं या तो थोड़ा थिक, थोड़ा मोटा भी बना सकते हैं। तो मैं इसे एक ही बार में बना रही हूँ क्योंकि हम इसे पाँच मिनट में बनाएंगे ना, पाँच मिनट breakfast recipe है, तो इसे पतला बनाने का कोई मतलब नहीं बनता क्योंकि हम इसे चीला वगैरह नहीं बना रहे हैं और ये चीला बन भी नहीं पाएगी क्योंकि हम सब्जी वगैरह जितना मोटा-मोटा करके कटे कट किए हैं तो ये चीला तो होने से रहा। तो हम इसे इसीलिए थोड़ा मोटा ठीक करके ही बनाएंगे ताकि एक ही बार में हमारा जो नाश्ता है वो बन जाए। तो अभी आपको ना इसे इस तरह से ढक देना है। ढक के पकाओगे तो ऊपर का जो पार्ट है वो भी इस तरह से पक जाएगी। अगर आप नहीं ढकोगे तो ऊपर का पार्ट नहीं पक पाएगी। तो ये देखिए अभी इसको पलटना है, तो पलटते टाइम आपको थोड़ा सावधान होना पड़ेगा। तो मैंने कोशिश किया था कि मैं पलट लूँ, लेकिन मैं, मुझे लग रहा था कि ये टूट जाएगी। तो इस तरह से मैंने एक अलग प्लेट ले लिया है, मतलब इसका ढक्कन ले लिया है। अभी मैं इस तरह से इसे पलट लूँगी। तो आप भी इस तरह से अगर पलट लोगे तो ये कभी नहीं टूटेगी। और अगर आप सकोगे तो आप जैसे आप पलटते हो उस तरह भी पलट सकते हो, लेकिन मुझे थोड़ा डर था कि शायद टूट जाए तो मैंने इसीलिए इस टेक्निक का यूज़ किया है। तो जैसे कि आप देख सकते हैं, इसका जो बाहर का लेयर है ना, काफ़ी क्रिस्पी बनी है और अंदर में जो भी वेजी सब्ज़ी वगैरह है ना, ये काफ़ी सॉफ्ट और मुलायम होगी। तो बाहर से एकदम करकरा मतलब क्रिस्पी लेयर, अंदर में सॉफ्ट मुलायम तो आप सोच ही सकते हैं इसका जो टेस्ट है कितना अच्छा आने वाला है। तो हम इसे दोनों तरफ़ से अच्छी तरह से अलट पलट करके पका लेंगे। आप इसे ढक ढक के पकाइएगा तो ज़्यादा बेहतर होगा। तो ये देखिए, ये तैयार है। अभी हम इसे इस तरह से कट लगा लेंगे। तो इसके बाद आप इसे चटनी के साथ या तो कुछ भी नहीं, आप अच्छा सा एक चाय बना लो, चाय एक कप ले लो और चाय के साथ ये नाश्ता ट्राई करके देखो। बहुत ही मज़ेदार आपका पेट भर जाएगा और आपका मन नहीं भर पाएगा। तो ये देखिए, आपको शायद ये वीडियो अच्छी लगी। अगर वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को एक लाइक कर दीजिएगा और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। तो ये जो है ना, ये बहुत काफ़ी गर्म है, बाहर से बहुत ही क्रिस्पी आप देख ही सकते हैं ना, अंदर में कितनी सॉफ्ट दिख रही है, बहुत ही मज़ेदार बनी थी ये।